नमस्कार बच्चों, मैं नीरज सिंह अराइज एकेडमी से। आज बच्चों हमारे जो लेखन विभाग है उसके बारे में बात करने वाला हूं। हमारा जो प्रश्न पत्र होता है वो विभागों में विभाजित किया होता है, गद्य, पद्य, व्याकरण और लेखन विभाग। जो लेखन विभाग में एक प्रश्न होता है वृत्तांत लेखन। आप लोगों ने पेपर लिखे भी होंगे पिछले कुछ नौवीं में, दसवीं में, आठवीं में, नौवीं में वृत्तांत लेखन आता है, दसवीं में भी है, जिसे बच्चों आप लोग अंग्रेजी में कहते हो रिपोर्ट राइटिंग। रिपोर्ट राइटिंग उसी को कहा जाता है हिंदी में वृत्तांत लेखन। बच्चों वृत्तांत लेखन, पहले मैं एक चीज बताऊंगा वृत्तांत लेखन है क्या। वृत्तांत लेखन मतलब घटी हुई कहानी, घटी हुई घटना और किसी समारोह का वैसे के वैसे वर्णन करना। लेकिन बच्चों वर्णन करते समय काल बदल जाता है, क्योंकि जब हम कोई घटी और बीती हुई घटना के बारे में जिसका वर्णन करते हैं वह भूतकाल कहलाती है, भूतकालित होती है, बीती हुई बातें होती हैं, तो स्वाभाविक है काल में थोड़ा सा परिवर्तन आता है, लेकिन घटना में परिवर्तन नहीं आएगा। घटना ज्यों है त्यों वैसी लिखनी है, वैसे के वैसे। उसकी जो श्रृंखला है, कार्यक्रम पद्धति है, कार्यक्रम मालिका है, कार्यक्रम पत्रिका है, कार्यक्रम पत्रिका को बदलना नहीं है। जैसे आपके विद्यालय में कोई कार्यक्रम होता है, उस कार्यक्रम की कार्यक्रम पत्रिका बनती है, कार्यक्रम का सीक्वेंस होता है, नियम होता है, एक के बाद कौन सी चीज के बाद क्या आएगी, उसी नियमानुसार, उसी श्रृंखला के अनुसार आपको इस वृत्तांत लेखन में उसका वर्णन करना है। श्रृंखला हमें बदलनी नहीं है। और बीती हुई घटना, हुई हुई घटना, समारोह का वैसे के वैसे उसका वर्णन करना है, उसमें कुछ चीजों को ध्यान देना है, वह मैं आज आपको बताऊंगा। वृत्तांत लेखन। अब वृत्तांत लेखन मतलब किसी चीज को व्यवस्थित रूप से विस्तार में बताना, विस्तार में किसी चीज को बताना ही क्या कहलाता है?
वृत्तांत मतलब कहते हैं ना, अरे चलो ठीक है, अपनी कहानी जरा विस्तार में बताओ, वृत्तांत में बताओ। वृत्तांत का मतलब होता है विस्तार में कहानी को बनाना। बच्चों, जब आप वृत्तांत लिखते हो कम से कम 80 शब्दों में होना चाहिए, कम से कम, ज्यादा से ज्यादा मैंने कहा, कम से कम 80 शब्दों में होना चाहिए, क्योंकि यह वृत्तांत लेखन आपको 5 नंबर के लिए आता है। तो 5 नंबर के लिए आपको शुरुआत और उसका अंत कैसे हुआ अच्छी व्यवस्थित ढंग से करना है बच्चों। वृत्तांत लेखन लिखते समय हमें व्याकरण, भाषा शैली का इस्तेमाल करना है, अच्छी भाषा शैली का इस्तेमाल करना है, व्याकरण के ध्यान में नजर रखते हुए लिखना है, क्योंकि वृत्तांत लिखते समय हमें व्याकरण को ध्यान इसलिए देना है कि जब हम किसी का वृत्तांत लिखते हैं तो यह वृत्तांत कोई भी पढ़े तो उस कहानी का, उस घटना का, उस समारोह का उसे पूरी तरह से आकलन हो जाए, कोई असमंजसता न रहे, उसे कोई द्विधा न रहे कि मैंने ये कार्यक्रम देखा नहीं, सुना नहीं, लेकिन वृत्तांत लेखन से पूरी कहानी का सारांश पता चल जाए हमें, पूरी कहानी क्या थी, कैसे घटी, कब शुरू हुई, किसके द्वारा शुरू हुई, कैसे अंत हुआ, यह सब पूरा विवरण हमें वृत्तांत लेखन में मिलता है बच्चों। इसलिए वृत्तांत लेखन इतनी सुस्पष्टता होनी चाहिए, सुंदर होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए और ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए जो सामने वाला जब इसे पढ़े तो उसका पूरा विजन, दृष्टिकोण पूरा साफ रहे कि मैं जो पढ़ रहा हूं यह मुझे पूरा समझ में आ रहा है कि इस जगह पे, इस घटना पे, इस समारोह में ऐसे ऐसे हुआ था। बच्चों ये बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है बच्चों, चलो आज बढ़ते हैं आगे वृत्तांत लेखन रिपोर्ट राइटिंग में। ठीक है बच्चों, रिपोर्ट राइटिंग सबसे पहले वृत्तांत लेखन में मैं का प्रयोग न करें बच्चों। मैं शब्द, मैं शब्द वैसे हिंदी में कहा जाता मैं शब्द यह घमंड का प्रतीक है। मैं शब्द क्या है? घमंड का प्रतीक है। बच्चों घमंड तो पहले मत करो, इसलिए बच्चों वृत्तांत लेखन में मैं शब्द मत करो, क्योंकि आप जब किसी कहानी या समारोह का वर्णन करते हो तो आप अकेले उस कार्यक्रम के आधार स्तंभ नहीं होते हो, क्योंकि उस कार्यक्रम की शुरू से लेकर अंत तक ले जो ब्यौरा बना हुआ है, जो नियोजन हुआ है, वह पूरा किसी एक व्यक्ति के कार्य से संपन्न नहीं हुआ है। उसमें बहुत सारे लोगों ने अपना योगदान दिया रहता है और यह एक तरह का क्या है, यूनिट वर्क है। जब एक साथ सहयोग वर्क है, पूरे सभी लोग सहयोग देते हैं, तब कोई भी कार्यक्रम अच्छा रोमांच बनता है। रोमांचक तब बनता है जब सभी ने अपना डिवोशन, जिसे योगदान सौ प्रतिशत देते हैं, तब यह कार्यक्रम अच्छा, सुंदर और प्रभावी बनता है बच्चों। इसलिए इस वृत्तांत लेखन में कभी भी इस मैं घमंडी शब्द का उच्चारण या प्रयोग न करें। ठीक है बच्चों, मैं शब्द। दूसरी बात बताया कि वृत्तांत लेखन के समय उस घटना समारोह की पूरी जानकारी ले, क्योंकि बच्चों जब आप किसी जगह पे किसी समारोह, किसी घटना का वृत्तांत लेखन जब लिखते हैं तब उस पूरी घटना का आकलन आपको पहले से रहता है, क्योंकि आप उस घटना के चश्मदीद गवाह रहते हैं, आप उस घटना के दर्शक होते हैं, आपने वो घटना को देखा होता है, जाना होता है, और तब आप उस वृत्तांत लेखन लेंगे। लेकिन बच्चों, मुझे पता है आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, सर अगर मैंने वो कार्यक्रम देखा ही नहीं है और परीक्षा में आ गया तो मैं क्या करूं, छोड़ दूं प्रश्न? नहीं बच्चों मेरे, वो प्रश्न मत छोड़िए, इसमें आपका नुकसान होगा। तो मैं उसके लिए एक उदाहरण बताता हूं कि बच्चों, जब कभी किसी कार्यक्रम का वृत्तांत लेखन लिखने के लिए आ जाता हो और भविष्य, भूत में, भविष्य तो नहीं कहूंगा, भूत में, काल में अगर उस तरह के कार्यक्रमों में आप कभी सम्मिलित नहीं हुए हैं तो बच्चों उस में कार्य वृत्तांत में आप ऐसे कार्यक्रम को सोचिए जिस कार्यक्रम को आपने कभी देखा हो या उसके सहभागी रहे हो या उस घटना में, समारोह में आपने भाग लिया हो। समझ में आया? तब उसके बारे में आप सटीक चीज लिख सकते हो, क्योंकि जब तक हमें कोई जानकारी ही ना हो तब तक वृत्तांत लेखन लिखना असंभव होता है बच्चों। अब यही प्रश्न मैं वापस कर रहा हूं बच्चों, अगर आपको वृत्तांत लेखन लिखते समय अगर किसी घटना समारोह में आप शामिल नहीं हुए हो फिर भी उसका लिखना है तो बच्चों आपको परीक्षा में उसके कुछ मुद्दे दिए जाते हैं, कुछ चीजें बताई जाती हैं, उस मुद्दों के आधार पे आपको आकलन आ जाना चाहिए कि आपको वृत्तांत लेखन कैसे लिखा जाता है। उस कहानी के बारे में आपको थोड़ी सोचना पड़ेगा। हाँ, लेकिन आपको समय, दिन सब चीज दे दिया जाता है या आपको विषय दे दिया जाता है। ऐसे ही परीक्षा के समय जब वृत्तांत लेखन लिखते हैं, ऐसे भी जैसे मैंने एक उदाहरण दिया, दो अक्टूबर, दो अक्टूबर गांधी जी के बारे में मनाया जाता है, तो हमें पता है, बचपन से सीखते आ रहे, पढ़ते आ रहे हैं, सही बात है। तो जो ऐसे कार्यक्रम हमने कई सालों से अपने विद्यालय में देखे हैं, सुने हैं, और समारोह में भाग भी लिया है, किया गया है, तो स्वाभाविक ऐसे कार्यक्रम से हम अनजान नहीं हैं, जानकार है। तो बच्चों ऐसे कहानियों का स्मरण कीजिए और स्मरण करके उनका वृत्तांत में उपयोग कीजिए। उस समय ये बहाना मत मारिए कि आपको पता ना हो। जैसे इस मुद्दे के आधार पर मैंने कहा समय की घटना समारोह को पूरी जानकारी हो, जानकारी ना हो तो आप जानकारी लेने के लिए स्मरण कीजिए, उन चीजों को स्मरण कीजिए। किसी कार्यक्रम घटना में आपने सम्मिलित हुए थे और उसके आधार पे आपको वृत्तांत लेखन लिखना है, क्योंकि बच्चों आपको परीक्षा में मार्क लिखना है, मार्क लेना है और परीक्षा में मार्क लेने के लिए आपको लिखना अनिवार्य है। अगर नहीं लिखेंगे तो आपके पांच मार्क्स अनायास चले जाएंगे। इसलिए बच्चों परीक्षा के समय किसी भी प्रश्न को छोड़ने की चेष्टा मत करिएगा, कोशिश मत करिएगा, हर प्रश्न को स्वीकार करिए, लिखिए, कुछ तो लिखिए। उसी तरह से वृत्तांत लेखन में भी आपको उस चीज का ध्यान रखना है। तीसरा है घटना या समारोह का स्थान, समय, दिनांक, प्रमुख अतिथि, मुख्य कार्यक्रम, समापन, इन मुद्दों को ध्यान देना है जो। ठीक है बच्चों, जैसे स्थान, किस जगह पे, किस स्थान पे वह कार्यक्रम हुआ, जैसे आपका विद्यालय है, आपका घर है, आपका कोई ऑफिस है, तो ऐसे जगह पे आपने कार्यक्रम लिया, उसका स्थान, किस समय लिया, किस दिन लिया, वह दिनांक, वह समय, कितने बजे समाप्त हुआ, प्रमुख अतिथि कौन थे, इसका जरूर उसमें ब्यौरा दीजिए, उसका उल्लेख कीजिए। समय का भी उल्लेख कीजिए, स्थान का भी उल्लेख कीजिए, प्रमुख अतिथि, दिनांक, ये सभी चीजों का उल्लेख हमें करना आवश्यक होता है। अब मुख्य कार्यक्रम हमारा क्या है उसका भी, कार्यक्रम किस चीज का था, पूरी राम कहानी बता दी और पता ही नहीं चला किस चीज का कार्यक्रम था, पूरी रामायण हो गई। जैसे कहावत कहते हैं पूरी रामायण सुन ली है, आप कहते हैं तो भैया सीता किसकी पत्नी थी, अरे बाप रे बाप, पूरी राम कहानी सुन ली और कोई पूछ बैठे अगर सीता किसकी पत्नी थी, ये तो बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लग जाएगा, मतलब सुना क्या उसने, ऐसा हो जाएगा। इसलिए बच्चों कार्यक्रम किस चीज का था, कार्यक्रम मुख्य कार्यक्रम क्या था, कार्यक्रम किस विषय पे था, किस चीज का था, उसका विवरण लिखना मत भूले। और समापन, समापन किस तरह से हुआ, बच्चे विद्यार्थी या आपका स्कूल कार्यक्रम, कोई विवाह समारोह कैसे हुआ, अंत कैसे हुआ, उसका समापन जरूर लिखना। बच्चों शुरू कैसे हुआ और अंत कैसे हुआ, ये दो चीजें बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है बच्चों, तो इन चीजों को कभी नजरअंदाज मत कीजिए। स्थान, समय, दिनांक, प्रमुख अतिथि और कार्यक्रम और समापन। अगला है घटना समारोह का वृत्तांत सत्य घटना पर हो तो बढ़ा चढ़ा कर न बोले। जैसे हम अपने विद्यालय में कोई कार्यक्रम हो, कभी-कभी बच्चों कुछ कार्यक्रम होता तो चलो ठीक है हम बढ़ा चढ़ा के लिख देते हैं। कभी-कभी हमें किसी घटना का रिपोर्ट लिखना पड़ता है, जिसे हम रिपोर्ट करते हैं, वृत्तांत लिखना पड़ता है, जो ऑफिशियली यूज किया जाता है। जब हम किसी औपचारिक तो पे किसी चीज घटना का विवरण जब लिखते हैं, ऑफिशियल चीज पे लिखते हैं, तब ऐसे समय पे हमें वो घटना बढ़ा चढ़ा के लिखनी नहीं चाहिए। जैसे कहीं पे दुर्घटना हुई, उस दुर्घटना के आप चश्मदीद गवाह हैं और आपको उस दुर्घटना का वृत्तांत लिखना है, तो बच्चों ऐसे समय का, ऐसे स्थिति का, ऐसी घटना का कभी भी हमें बढ़ा चढ़ाकर वृत्तांत नहीं लिखना चाहिए। लेकिन अगर आपके विद्यालय का कोई कार्यक्रम हो, आपके दीदी और भैया की शादी का समारोह, आपके जन्मदिन का समारोह, दादाजी के जन्मदिन का समारोह, एनिवर्सरी का समारोह, कैसे हुआ, बच्चों दिल खोल के आप लिख सकते हो, उसमें बढ़िया बढ़िया चीजें लिख सकते हो। भले कोई चीजें कभी नहीं होती, बात अलग है, लेकिन हमें सही मायने में देखा जाए वृत्तांत लेखन सत्य घटना पर लिखा जाता है। लेकिन परीक्षा में हमें मार्क्स लेने होते हैं तो उसका वृत्तांत बड़े ही रोमांचक ढंग से हमें विस्तार में व्यवस्थित ढंग से लिखना पड़ता है, तो थोड़े बहुत शब्दों का हम बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हैं। लेकिन सत्य घटना जब होती है, जो किसी घटना का होता है, तो उसमें हम वह नहीं लिखते हैं। बच्चों इन चीजों को ध्यान रखिएगा। मार्क्स लेना और रियल लाइफ में सत्य जीवन में हमें वृत्तांत लेखन लिखने में आ जाए, दोनों में बड़ा जमीन आसमान का फर्क होता है। बच्चों परीक्षा में मार्क्स लेना है, इसलिए अच्छे मार्क्स ले के लिए हमें करना पड़ता है, थोड़ी बहुत चढ़ बढ़ा चढ़ा के बातें लिखनी पड़ती है। लेकिन सत्यता में कभी वृत्तांत लेखन जीवन में आपको लिखना पड़े किसी घटना के बारे में, तो बिल्कुल आप बढ़ा चढ़ा के मत लिखिए, ठीक है। आगे, घटना की भाषा सरल व मधुर हो। जब आप किसी घटना का विवरण देते हैं, स्पष्टीकरण देते हैं, उस भाषा का बड़ा ही सरल और मधुर शब्दों में हो बात, ठीक है बच्चों। और दूसरा, घटना का वर्णन हो या घटना के काल स्थल का वर्णन और सही क्रम अपेक्षित है। किसी भी घटना या का वर्णन जब हो, वर्णन हम जब करते हैं तो घटना के काल स्थल का वर्णन और सही क्रम अपेक्षित होता है। सही काल और वर्णन का मतलब क्रम जो होता है बच्चों, कि ऐसा नहीं बीच में अचानक शुरू कर दिया जी हमारे अतिथि थे इन्होंने ऐसे किया, फिर बच्चों ने हमारे कार्यक्रम की सरस्वती वंदना हुई। बच्चों पहले कुछ और कहा कुछ और कहा, ऐसा मत कहिए। जब हम कार्यक्रम पत्रिका बनती है तो कार्यक्रम में सब सीक्वेंस होता है, क्रम होता है, उस क्रम में हम लिखते हैं। हर एक कार्यक्रम की एक क्रमा क्रम श्रृंखला होती है, क्रम श्रृंखला होती है और उसी क्रम श्रृंखला से हम उसका वर्णन करते हैं, क्रम से लगाते हैं। सबसे पहले अतिथि जब आते हैं तो सरस्वती वंदना से किसी भी कार्यक्रम की शुरुआत हम सरस्वती वंदना से करते हैं। सरस्वती की वंदना के पश्चात हम अतिथि का साक्षात्कार करवाते हैं, मतलब लोगों से परिचय करवाते हैं, अतिथि का परिचय होता है, उनका स्वागत किया जाता है उन्हें गुलदस्ते के साथ में, और फिर आगे कार्यक्रम की शुरुआत ऐसी तरह से होती रहती है। और अंत में जो मुख्य व्यक्ति होता है उसके भाषण से कार्यक्रम की समाप्ति होती है बच्चों। तो सीक्वेंस जो होता है, क्रम जो होता है, श्रृंखला जो होती है, वह कभी खराब नहीं होनी चाहिए, सही होनी चाहिए। स्थल काल का वर्णन क्रम अपेक्षित होता है। क्रम अगर गड़बड़ाया तो आपका वृत्तांत लेखन टोटल फेल हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए अपेक्षित है उसका क्रम सही होना चाहिए। और कहे गए भाषणों को अगर किसी के द्वारा हम कभी भाषण करते हैं, कभी किसी की बातें कुछ बहुत अच्छी कोटेड बातें होती हैं, बहुत ही अपेक्षित बातें होती हैं, बहुत अच्छी बातें उसने अपनी बातें बताई रहती हैं, उनकी बातों को हमेशा हम इन्वर्टेड कोटा में, इसके मतलब अवतरण चिन्ह में हम उसकी बातों को लिखते हैं। और कभी भी किसी के दोहराए गए मतलब किसी की बातें, मतलब वो जब बातें कोई दोहराता है, मतलब किसी ने किसी कोई बातें कही कि फला अतिथि थी और फला अतिथि ने ये बातें ऐसे ऐसी कही थी, यह बात बहुत ही प्रभावकारी हमारे कार्यक्रम को बनाती। जब हम उसका वर्णन करते हैं तब ऐसे समय पे हम उन बातों को अवतरण चिन्ह में लिखते हैं। दूसरी बात बच्चों बता रहा हूं, समारोह अध्यक्ष, समारोह में अध्यक्ष, उद्घाटक, व्याख्याता, वक्त, व्यक्त, वक्ता जो स्पीकर होता है, वक्ता आदि के जो भौगोलिक विचार होते हैं, जो व्यक्त करता है, भौतिक विचार व्यक्त करता है, और ऐसे भौतिक और मौलिक विचारों को जब व्यक्त करता है, इन बातों को उल्लेख हो तो उसे आप ऐसे ही अवतरण चिन्हों में उसका लिख सकते हैं कि फला व्यक्ति ने कुछ बातें कही थी और उन बातों को हम अवतरण चिन्हों में लिखते हैं जब वो उन चीजों को उल्लेख करता हो, उन चीजों को जब बताता हो आपको कि फला चीज आ व्यक्ति। देखो बहुत सारे व्यक्ति होते हैं जब अपना भाषण करते हैं तो अपने भाषणों में कुछ ऐसे कोट कर जाते हैं, कुछ ऐसी बातें कोटेशंस दे जाते हैं, ऐसी बातें कह जाते हैं, मुहावरे कह जाते हैं, बड़ी अच्छी सी बात कह जाते हैं कि सही में वो जीवन में, हमारे जीवन में और हमारे हृदय को छू लेने वाली बातें होती हैं। तो सही में बच्चों वृत्तांत लेखन लिखते समय उन बातों को अपने डबल अवतरण चिन्ह में, अवतरण चिन्ह में उसे लिखना न भूलें उन बातों को। ठीक है बच्चों, तो इसी तरह से आप अगर और जो वृत्तांत होता है, वृत्तांत का जो समापन होता है, सही ढंग से उसका समापन करिएगा और शुरुआत सही ढंग से हो, उसके पूरे घटनाक्रम को सही ढंग से उसका विवरण दीजिए। व्याख्या व्याख्या तो नहीं कह सकते, उसका विवरण दीजिए, उसका स्पष्टीकरण दीजिए, अच्छी तरह से लिखिए, लेकिन किसी चीज को बार-बार दोहराइएगा मत। हम जब कार्यक्रम वृत्तांत लेखन लिखते हैं तो वृत्तांत लेखन में किसी भी घटना को बार-बार दोहराइएगा मत, बहुत ही एक समय में एक बात को ही लिखिएगा और उसके क्रम के अनुसार लिखिएगा, क्रम को खंडित मत कीजिएगा। और क्रम को जब खंडित नहीं करेंगे तो स्वाभाविक है आपके उन वाक्यों को बार-बार, उन वाक्यों की पुनरावृत्ति नहीं होगी, इस चीज का ख्याल रखना बहुत जरूरी है बच्चों। और यह जब वृत्तांत लेखन लिखते हैं तो वृत्तांत लेखन के शब्दों की संख्या, जो वृत्तांत लेखन का जो स्पैन होना चाहिए, जो बड़ा कितना होना चाहिए, वह कम से कम बच्चों 80 शब्दों में होना चाहिए। 80 शब्दों से ज्यादा कम न हो, इतना अगर लिखते हैं बच्चों आप, तो आपको यह वृत्तांत लेखन में 5 नंबर लेने से कोई रोक नहीं सकता। पहली बात, व्याकरण, भाषा और श्रृंखला, कार्यक्रम पत्रावली की श्रृंखला सही हो और समापन सही ढंग से हो, और तो आपको मार्क्स अच्छे से मिलेंगे। और उसको अच्छी तरह से, अच्छी राइटिंग आपकी हो तो आपको यह अच्छे तरह से मिल सकता है। आपके हस्ताक्षर आपके प्रभाव को ज़्यादा व्यक्त करते हैं। तो बच्चों, वृत्तांत लेखन में अगर कोई समस्या हो तो आप जरूर मुझे लिखिए, मैं उसका जवाब आपको दूंगा। और मेरे वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और जरा सा मेरे दिल की घंटी को जरूर बजा दीजिएगा, बड़ा मजा आ जाता है बच्चों। धन्यवाद।